मॉर्निंग वाइल्डनेस, मुंबई। जिया का कमरा। जिया अपने फ़ोन में जय की फ़ोटो देख रही थी। उसके आंखों में इस वक्त आंसू थे। जिया जय की फ़ोटो देखते हुए सोचा था अगर एक महीना तुमसे अलग रहूंगी, तुमसे बात नहीं करूंगी तो तब शायद तुम खुद मेरे करीब आओ। पर मैं गलत थी, एकदम गलत। तुम्हारे अंदर मेरे लिए कोई फीलिंग्स है ही नहीं। जिया अपने आंसू पोंछते हुए अंडरस्को पर बस अब बहुत हुआ, आज के बाद मैं भी तुम्हें नहीं याद करूंगी, तुम्हारे बारे में नहीं सोचूंगी। तुम जैसे मुझे भुलाए बैठे हो, मैं भाई तुम्हें भुला दूंगी। एक तरफा प्यार का अंत ऐसा होता है। अब मुझे अच्छे से समझ आ गया है। आइलैंड। सिया और करण एक दूसरे की बाहों में सोए हुए थे। तभी सिया की नींद कच्ची होने लगती है। सिया अपनी आंखें खोलती है। वैसे ही उसे अपने सामने करण का फेस नजर आता है, जो बड़े आराम से सो रहा था। उसके बाल पूरे बिखरे हुए थे और उसके चेहरे पर आ रहे थे करण के पतले लिप्स, शार्प जो लाइन, गोरा रंग और मैचो बियर्ड, एकदम परफेक्ट हॉट लग रहा था। सिया करण का चेहरा देखते हुए कितना क्यूट लगता है सोते वक्त। पहले कभी ये क्यूटनेस पर ध्यान ही नहीं दिया, कहते हुए सिया के फेस पर छोटी सी स्माइल आ गई थी। तभी करण अपनी आंखें खोल, तुम आंखों से मेरी इज्जत लूट रही हो। करण को जागता देख सिया की आंखें हैरानी से फैल जाती है। कुछ पल खामोश रहने के बाद सिया कहती है, तुम जाग रहे थे और मेरी बातें सुन रहे थे। करण सिया के ऊपर आते हुए, और तुम मुझे ताड़ रही थी, मुझे नींद में देख मेरा फायदा उठाना चाहती थी। सिया करण को घूरते हुए, ऐसा कुछ नहीं है, मैं तो बस, कहते हुए सिया चुप जो जाती है। ईआर इधर उधर देखने लगती है। करण सिया को देखते हुए अंडरस्को में तो बस क्या। सिया अपनी नजरें फेरते हुए, मेरी मर्जी में तुम्हें देखूं ताड़ूं चाहे जो करूं, after all you are my husband, मेरा हक है तुम पर। करण सिया के गाल पर उंगली फेरते हुए, इस हिसाब से तो मुझे भी अपना हक मिलना चाहिए। करण की बात सुन सिया हैरानी से उसे देखने लगती है। सिया कुछ कहे उसे पहले ही करण उसके होंठों पर अपने होंठ रख उसे खामोश कर देता है। सिया के शब्द उसके मुंह के अंदर ही रह जाते हैं। करण सिया के पैशनेलिटी किस करने लगता है। कुछ देर में सिया भी करण का साथ देने लगती है। दोनों अल दूसरे को किस कर रहे थे। कुछ देर बाद वापस से सिया की सिसकियां कमरे में गूंजने लगती है।
करीब दो घंटे बाद करण और सिया बाथरूम में थे। दोनों शॉवर के नीचे खड़े थे और एक दूसरे को किस कर रहे थे। सिया करण से अलग होकर now I am tired Karan कहते हुए सिया करण के कंधे पर अपना सिर रख लेती है। करण सिया को अपनी बाहों में उठाकर कमरे में लेकर आता है और कमरे में लाकर उसे आराम से बेड पर बिठा देता है। सिया में इस वक्त कुछ नहीं पहना था, जिस वजह से उसे करण के सामने काफ़ी शर्म आ रही थी। उसके गाल शर्म से लाल हो चुके थे। करण सिया के गाल पर किस कर, ओ कॉमन सिया, मैं तुम्हें ना जाने कितनी ही बार ऐसे देख चुका हूँ और कल रात तो तुम्हें अच्छे से महसूस भी कर लिया, तो अब किस चीज़ की शर्म। करण की बातें सुन सिया के गाल और लाल हो जाते हैं। सिया की नजरें नीचे थी। करण सिया को देखते हुए कल रात तो इतनी शर्म नहीं आ रही थी जब तुम मेरे नीचे मेरे सामने अपनी फैंटेसी के लिए गिड़गिड़ा रही थी। करण की बेशर्मी भारी बटे सुन सिया को और शर्म आ रही थी। सिया करण को बिना देखे शट अप करण, मैं अब और नहीं सुन सकती। सिया की बात सुन करण के फेस पर शरारती स्माइल आ गई। पर अब करण सिया को छेड़ने के मूड में नहीं था। वो सिया को वही चोट कर खुद क्लोजेट रूम की तरफ बढ़ जाता है। कुछ ही देर में करण खुद चंगे कर सिया के लिए अपनी एक वाइट शर्ट लेकर आता है और देखता है सिया ऐसे ही ब्लैंकेट ओढ़कर सो चुकी थी। उसका चेहरा खिला खिला नजर आ रहा था। साथ ही आज सिया बहुत क्यूट भी लग रही थी। उसके गाल और लिप्स पिंक हो गए थे। करण मुस्कुराते हुए सिया के पास जाता है और उसके ऊपर से ब्लैकेट हटा देता है। अब सिया बिना कपड़ों के करण के सामने थी। करण बड़े ध्यान से सिया की बॉडी को देखने लगता है। उसकी बॉडी में कट के दिए लव बीट साफ नजर आ रहे थे। वो सब देख करण के फेस पर एक और छोटी सी स्माइल आ जाती है। करण सिया को देखते हुए अपने मन में, अब मैं तुम्हें कभी खुद से अलग नहीं होने दूंगा सिया, चाहे तुम चाहो या ना चाहो, अब तुम्हें पूरी जिंदगी मेरे साथ रहना होगा। अब तुम मेरी सनक, मेरी जिद, मेरा जुनून और मेरी मोहब्बत सब सिर्फ और सिर्फ तुम हो। उसके बाद करण आगे बढ़कर सिया को अपने साथ लाए हुए वाइट शर्ट पहना देता है और फिर सिया को अच्छे से ब्लैकेट से कवर कर उसके फोरहेड पर किस कर कमरे से चला जाता है। मुंबई। विवान और काव्या कार में थे। विवान कार ड्राइव कर रहा था। विवान ड्राइव करते हुए, तुम चाहो तो तुम आज से ऑफिस ज्वाइन कर सकती हो पहले की तरह। काव्या विवान को देखते हुए, नहीं, अब मैंने अपने लिए एक बेहतरीन जॉब तलाश कर ली है।
और मैं उस जॉब के साथ बहुत खुश हूँ। विवान तिरछी नजरों से काव्या को देखते हुए, मतलब तुमने अपने नए नए बॉयफ्रेंड के साथ वक्त बिताने का कोई प्लान नहीं है? काव्या सामने देखते हुए, ऐसी बात नहीं है विवान, पर मैं अपने काम को लेकर बहुत सीरियस हूँ। मैं अपने काम के बीच तुम्हें या खुद को नहीं लाना चाहती। विवान काव्या से, मैं तुम्हें फर्स नहीं करूँगा, तुम जैसे चाहो वैसे जॉब कर सकती हो। वैसे कल तुम दस बजे रेडी रहना। काव्या कंफ्यूजन में विवान से बोली, क्यों? विवान ड्राइव करते हुए, कल मैं तुम्हें अपनी फैमिली से बतौर मेरी गर्लफ्रेंड की तरह मिलवाना चाहता हूँ। काव्या हैरानी से, इतनी जल्दी? विवान काव्या से, मैं अब और इंतज़ार नहीं करना चाहता, मुझे अब तुम्हारे साथ हर पल बिताना है, मैं तुम्हारे बिना एक पल भी नहीं रहना चाहता। काव्या कुछ सोचते हुए, ये सब बहुत जल्दी नहीं हो रहा विवान, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती, अभी मैं तुम्हें और समझना चाहती हूँ, जानना चाहती हूँ। विवान एकदम से कार रोक कर, और क्या जानना है काव्या? तुम सब तो जानती हो मेरे बारे में, मेरे काम के बारे में, परिवार के बारे में। काव्या विवान को देखते हुए, पर मैं तुम्हें जानना चाहती हूँ और अच्छे से अपना ये relation as a G F B F जीना चाहती हूँ। विवान काव्या को देखते हुए, तुम पूरे दिन अपने जॉब पर होगी, रात में हॉस्टल में, तो हम कब मिलेंगे, कब साथ वक्त बिताएंगे, कैसे एक दूसरे को समझेंगे? काव्या विवान की आंखों में देखते हुए, तुम्हारी बात सही है, हम इसका भी कोई ना कोई सलूशन निकल लेंगे, पर फिलहाल तुम मेरी फीलिंग्स को समझने की कोशिश करो विवान। विवान कुछ पल रुककर, ठीक है, लेकिन मेरी एक शर्त है। काव्या विवान से, कौन सी शर्त? Untitled chapter Mumbai. विवान की कार। शर्त की बात सुन काव्या विवान से शर्त के बारे में पूछती है। विवान काव्या के हाथों को अपने हाथ में लेकर, हम तब शादी करेंगे जब तुम चाहोगी, पर तब तक लिए हम दोनों लिविंग रिलेशन में रहेंगे। विवान की बात सुन काव्या आंखें फाड़े विवान को देखने लगती है। काव्या अपना हाथ विवान के हाथ से छुड़वाते हुए, ये क्या बकवास कर रहे हो विवान? लिविंग में रहने का मतलब भी समझते हो तुम? विवान काव्या के हाथों को फिर से पकड़ते हुए, सब समझता हूँ, इसीलिए कह रहा हूँ, ये करने से हम दोनों साथ में एक दूसरे के साथ वक्त गुजार पाएंगे। विवान की बात सुन काव्या अपनी सोच में गुम जाती है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसके मन में हजारों सवाल चल रहे थे। विवान काव्या के मन को भांपते हुए, काव्या रिलैक्स, हम जरूर लिविंग में रहेंगे, पर ट्रस्ट मी, जब तक तुम नहीं चाहोगी मैं तुम्हें टच नहीं करूंगा।
बिना तुम्हारी परमिशन के तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा। काव्या विवान को देखते हुए underscore I trust you Vivaan. पर विवान बीच में ही पर क्या काव्या, हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, इसमें क्या पर? काव्या एक लंबी सांस लेकर ओके मैं तैयार हूँ। विवान काव्या की बात सुन खुश हो जाता है। विवान काव्या को कसकर हग करते हुए thank you so much Kavya, मुझे समझने के लिए थैंक यू. हम आज रात से ही साथ में रहेंगे। काव्या हैरानी से इतनी जल्दी कहाँ रहना है, जगह तो डिसाइड करनी पड़ेगी ना। विवान कार स्टार्ट करते हुए उसकी चिंता तुम मत करो, आज शाम को मैं तुम्हें पिक करने आऊँगा, उसके बाद हम दोनों हमारे घर जाएंगे, नए घर में। विवान की बात सुन काव्या के फेस पर स्माइल आ जाती है। विवान काव्या को स्माइल करता देख वैसे क्या सच में हम वो सब नहीं कर सकते? काव्या ना समझी में क्या? विवान तिरछी नजरों से काव्या को देखते हुए वही जो शादी के बाद पहली रात को लड़का लड़की के बीच में होता है। विवान की बात सुन काव्या अपनी नजरें शर्म से फेर लेती है। विवान आगे कहते हुए क्या हुआ, कुछ गलत कहा मैंने? अब हम लिविंग में रहेंगे उसका मतलब तो यही होता है ना कि हस्बैंड वाइफ की तरफ रहना, और उसमें वो सब भी आ जाता है। विवान की बेशर्मी भारी बातें सुन काव्या को शर्म आ रही थी, साथ ही उसका चेहरा शर्म से लाल हो गया था। काव्या को ऐसे शर्माता देख विवान को बहुत मज़ा आ रहा था। विवान काव्या को और छेड़ते हुए बोलो ना काव्या, हम वो सब करेंगे ना। काव्या अब जान चुकी थी विवान उसे छेड़ने के लिए ये सब कह रहा है। काव्या विवान को घूरते हुए बस विवान चुप हो जाओ अब। विवान हंसते हुए ओके बाबा चुप हो जा रहा हूँ, तुम गुस्सा क्यों हो रही हो? आइलैंड करीब चार बजे सिया की आंखें खुलती है। सिया बेड पर उठकर बैठते हुए इधर उधर देखती है, पर उसे करण कमरे में नहीं दिखाई देता। तभी सिया देखती है वो इस वक्त करण के शर्ट में है। खुद को करण के शर्ट में देख इसके फेस पर एक छोटी सी स्माइल आ जाती है। सिया बेड से उतरकर बाथरूम में जाने लगती है, पर जैसे ही वो बेड से उतरती है और कदम चलती है, उसकी चीख निकल जाती है, साथ ही उसके पैर लड़खड़ा जाते हैं। सिया जैसे ही गिरने को होती है, दो मजबूत हाथ उसे थाम लेते हैं। सिया करण को देखते हुए तुम कब आए? करण सिया को अपनी बाहों में उठाते हुए जब तुम गिरने वाली थी तब। इतना कहकर करण सिया को लेकर बाथरूम में चला जाता है। थोड़ी देर बाद करण सिया को वैसे ही के कर बाथरूम से निकलता है।
सिया इस वक्त बुरी तरह से करण को घूर रही थी। उसके होंठ लाल हो गए थे। वही करण के फेस पर डेविल स्माइल थी, जिसे देख करण की हरकत का अंदाज़ा लगाया जा सकता था। करण सिया को बैग पर बिठाते हुए, बीवी अगर तुम मुझे ऐसे ही देखती रही तो मैं खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाऊंगा, और अब तो तुम्हारे अंदर ताकत भी नहीं कि तुम मुझे झेल सको। कहते हुए करण सिया के गाल पर किस कर देता है। सिया अपना मुंह फेरते हुए, मेरी ये हालत भी तुम्हारी वजह से हुए है। कल रात से लेकर सुबह होने तक और उसके बाद सुबह भी तुमने मुझे चैन नहीं लेने दिया, जिस वजह से मुझे ये दर्द हो रहा है। करण सिया के सामने बैठकर उसे लिटाते हुए, ए ठीक है तो अब मुझे ही मरहम लगाने दो। सिया को लिटाने के बाद करण ड्रॉअर में से ऑइंटमेंट निकल लेता है और सिया के सामने बैठ जाता है। करण सिया को थोड़ा सा ऊपर कर उसकी शर्ट निकल देता है। ऐसा करते ही सिया की हालत खराब होने लगती है। करण धीरे धीरे सिया की पूरे बॉडी पर दवा लगाने लगता है। बीच बीच में करण सिया को दवा लगाने के बहाने सेंसुअल वे में टच कर रहा था, जिस वजह से सिया की सिस्क निकल जाती है। साथ ही उसकी सांसें ऊपर नीचे होने लगती है। करण सिया को परेशान करने के लिए ये सब कर रहा था। सिया कसकर अपनी आंखें बंद कर लेती है। वही अब करण की हालात भी धीरे धीरे खराब हो रही थी। सिया को अपने सामने यूं देखकर पर करण खुद को कंट्रोल करने की कोशिश करने लगता है, पर जब करण को फील होता है अब उसके लिए कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा है, तो वो सिया को बिना कुछ कहे उसे ब्लैंकेट से कवर कर बाथरूम में चला जाता है। करण को वहां से जाता फील कर सिया अपनी आंखें खोलती है। के आर देखती है करण बाथरूम में जा चुका है। सिया हंसते हुए मुझे परेशान करने चला था और अब खुद, कहते हुए सिया हंसने के साथ ब्लश करने लगती है। अनटाइटल्ड चैप्टर। एक घंटे बाद करण बाथरूम से बाहर निकलता है। इस वक्त उसके खाली एक लोअर पहनी हुए थी। करण कमरे में आकर देखता है कि सिया आराम से अपना फोन उसे कर रही थी। सिया को फोन उसे करता देख करण उसे बिना कुछ कहे सोफे पर जाकर बैठ जाता है और अपने मेल्स चेक करने लगता है। सिया करण को देखते हुए, करण हम वापस मुंबई कब जाएंगे? करण अपने फोन में कुछ करते हुए, जब जाना होगा तब बता दूंगा, पर अभी मेरा कहीं भी जाने का जरा भी मूड नहीं है।
सिया करण को घूरते हुए अंडरस्कोर व्हाट you mean, तुम्हारा मन नहीं है, पर मेरा तो है ना, मुझे जाना है, मैं यहाँ बोर हो रही हूँ। करण अपना फ़ोन साइड पर रख सिया के पास जाते हुए, हमें यहाँ आए अब तक दो दिन भी नहीं हुए और तुम बोर हो रही हो। सिया करण को देखते हुए, हाँ हो रही हूँ, इसीलिए मुझे वापस मुंबई जाना है। करण सिया के ऊपर आते हुए, अब तुम बोर नहीं होगी। इतना कहकर करण सिया के होठों पर होंठ रख देता है, जिसे सिया की आंखें हैरानी से फैल जाती है। मुंबई कैफे, जिया अपने कुछ कॉलेज फ्रेंड्स के साथ कॉफ़ी पर आए हुए थी। उसमें जिया के सिवाय दो लड़की और एक लड़का था। ये सब बेस्ट फ्रेंड्स थे। वो सब आपस में बातें करते हुए कॉफ़ी पी रहे थे। तभी जिया की दोस्त नेहा बोलती है, जिया अब हमें निकालना होगा, हमारे क्लासेस का टाइम हो रहा है। जिया नेहा से, हाँ ठीक है, मैं भी बस निकल ही रही हूँ। तभी जिया को दोस्त समर, जिया डोंट वरी, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। जिया समर से, नहीं नहीं मैं चली जाऊंगी। नेहा जिया से, कैसे जाएगी तू, तेरी कार तो तू लेकर ही नहीं आई है, तू समर के साथ चली जा, हम भी निकल रहे हैं। इतना कहकर नेहा अपनी फ्रेंड के साथ वहां से निकल जाती है। उनके जाने के बाद जिया भी समर के साथ बात करते हुए मुस्कुराते हुए कैफ़े से निकल जाती है। कैफ़े से बाहर आने के बाद जिया और समर उसकी स्पोर्ट्स बाइक में वहां से निकल जाते हैं। स्पोर्ट्स बाइक होने की वजह से जिया और समीर एक दूसरे के काफ़ी क्लोज बैठे हुए थे। वो दोनों के जाने के बाद कैफ़े से एक लड़का निकलता है, जिसकी आंखें लाल थी। उसका चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था। वो कोई और नहीं जय था। जय अपने आप से, इसलिए तुम्हारा एक महीने से अता पता नहीं है जिया, अब देखो मैं क्या करता हूँ। आइलैंड, सिया आज पूरे विला को एक्सप्लोर कर रही थी। जब से वो यहाँ आई थी तब से खाली वो कमरे में ही थी। आज सिया पूरे विला में घूम रही थी। सबसे लास्ट में सिया किचन में आती है, जहां दो मेड डिनर रेडी कर रही थी और बाकी सारी हॉल में सफाई कर रही थी। वो मेड में से एक मेड सिया को देखकर कहती है, कुछ चाहिए मेम? सिया उन्हें देखते हुए, आपका नाम? वो मेड हल्का सा मुस्कुरा कर रानी सिया स्माइल करते हुए, ओके रानी, तो डिनर में क्या है आज? रानी सिया को देखते हुए, मेम आज सर का ऑर्डर है चाइनीज़ बनाने का, तो बस हम सारी चाइनीज डिशेस बना रहे हैं। सिया अपने मन में, ये सब तो मेरी पसंद का है, मतलब करण मेरी पसंद का खाना बनवा रहा है, क्योंकि जहाँ तक मैं जानती हूँ यूस चाइनीज कुछ खास पसंद नहीं है।
उसे इटालियन पसंद है। सिया रानी को देखते हुए आप ये रहने दीजिए, आज चाइनीज नहीं इटालियन डिश बना दीजिए। रानी अपना सिर नीचे कर पर मैम सर का ऑर्डर। सिया रानी को देखते हुए आप मेरा ऑर्डर फॉलो करिए, सर की टेंशन मत लीजिए। सिया की बात सुनते हुए रानी उसके हिसाब की खाना बनाने लगती है। मुंबई, रात का वक्त। विवान काव्या के पीजी के बाहर उसका वेट कर रहा था। तभी उसकी नज़र गेट से बाहर आती हुए काव्या पर पड़ती है, जिसके पास दो बैग्स थे। विवान जल्दी से काव्या के पास जाकर उसे बैग ले लेता है और कार में डाल देता है। उसके बाद दोनों कार में बैठकर निकल जाते हैं। विवान ने ड्राइव करते हुए फाइनली जो मैं चाहता था वो आज होने वाला है। काव्या मुस्कुराते हुए आज से हमारी अपनी नई जिंदगी के लिए पहला कदम है। काव्या की बात सुन विवान मुस्कुरा देता है। कुछ देर बाद उनकी कार एक विला के सामने आकर रुकती है। काव्या कार से बाहर निकल पूरे विला को देखने लगती है। काव्या विला को देखते हुए इतने बड़े विला में सिर्फ हम दोनों रहेंगे। विवान काव्या के पास आकर उसे अपनी बाहों में उठा कार जी, अब से आप यहाँ की और हमारे दिल की मालकीन हैं। विवान की बात सुन काव्या के फेस पर छोटी सी स्माइल आ जाती है। काव्या विवान से विवान मुझे नीचे उतारो, मैं खुद चल सकती हो। विवान चलते हुए अब आदत डाल लो ऐसे रहने की, अब पूरी जिंदगी तुम्हें यूं ही मेरी बाहों में रहना है। विवान की बात सुन काव्या के फेस पर एक बार फिर स्माइल आ जाती है। आइलैंड, सिया और करण डाइनिंग एरिया में बैठे हुए थे। वहां दो मैड्स आती है और टेबल पर सारा खाना रख देती है। करण उन्हें इशारे से वह से जाने के लिए कहता है। करण का इशारा पर कर वो लोग वहां से चली जाती है। उनके जाने के बाद करण सबसे पहले सिया की प्लेट में सर्व करने के लिए जैसे ही बाउल में से ढक्कन हटाता है, उसके एक्सप्रेशन बदल जाते हैं। करण गुस्से में अंडरस्कोर रानी। रानी जो किचन में कुछ काम कर रही थी, वो करण की ऐसी आवाज़ सुन सकपका जाती है और जल्दी से डाइनिंग एरिया की तरफ बढ़ जाती है। वही करण को चिल्लाता देख सिया कहती है, क्या हुआ करण, तुम ऐसे क्यों चिल्ला रहे हो? करण सिया की बात का कोई जवाब नहीं देता। तब तक वहां रानी आ जाती है। रानी अपना सिर झुकाकर अंडरस्कोर यस सर। करण अपनी सर्द आवाज़ में मैंने आज डिनर में क्या बनाने का ऑर्डर दिया था?
करण की सर्द आवाज़ सुन रानी अंदर तक कांप जाती है। उसकी आवाज़ तक नहीं निकल रही थी। करण तेज आवाज़े में मैंने कुछ पूछा है, Answer me. Untitled chapter island. Karan की तेज आवाज़ सुन रानी सिहर जाती है और अपना चेहरा नीचे किए खड़ी रहती है। उसमें जरा भी हिम्मत नहीं बची थी कुछ बोलने की। अब इसके आगे करण कुछ कहता उसे पहले ही सिया कहती है, रिलैक्स करण, वो टू चाइनीज ही बना रही थी, पर मैंने उसे मना किया और इटालियन बनवाया, तुम्हारी पसंद का खाना। करण सिया को देखते हुए आउट। करण की बात सुन रानी वहां से चली जाती है। करण सिया को देख जब मैंने लेट it dinner करो। सिया मुंह बनाते हुए अभी तक तुम्हारा गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा। एटलीस्ट एक बार सामने वाले की सुनो उसके बाद गुस्सा करो। करण डिनर करते हुए अंडरस्को ईट सिया। करण को घूरते हुए सिया खाने लगती है। मुंबई। विवान काव्या को अपनी बाहों में लेकर विला के अंदर एंटर करता है। अंदर से विला काफी खूबसूरत था। काव्या देखती है वहां कई सारी मैड्स थी जो अपना काम कर रही थी। कोई भी उन दोनों को नहीं देख रहा था। उन लोगों को देख काव्या थोड़ी अनकंफर्टेबल होने लगती है। काव्या विवान की तरफ देखते हुए, विवान प्लीज अब तो मुझे नीचे उतारो। विवान काव्या को अपने कमरे की तरफ ले जाते हुए, मैंने कहा ना काव्या, आदत डाल लो ऐसे रहने की। विवान की बात सुन काव्या उसे मुंह बनाकर देखने लगती है। विवान काव्य को लेकर अपने कमरे में आता है और बैग पर बिठा देता है। काव्या कमरे को देखते हुए, वाह ये कमरा कितना खूबसूरत है। विवान काव्य को देखते हुए, बिल्कुल तुम्हारी तरह। विवान की बात सुन काव्या विवान को देखने लगती है जो उसके ठीक सामने बैठा हुआ था और उसे बड़े प्यार से देख रहा था। दोनों के दूसरे की आंखों में देखने लगते हैं। धीरे धीरे विवान काव्या के नज़दीक आने लगता है, जिसे काव्या के दिल की धड़कनें बढ़ जाती है। विवान की नज़रें अब काव्या के होठों पर थी। विवान अब काव्या के चेहरे में बिल्कुल करीब आ गया था। दोनों को एक दूसरे की सांसें फील हो रही थी। विवान बिना देरी के काव्या के होठों पर अपने होंठ रख देता है। ऐसा करते ही काव्या की आंखें अपने आप बंद हो जाती है। दोनों एक दूसरे को सॉफ्टली किस करने लगते हैं। विवान का हाथ काव्या के कमर पर था। करीब 20 मिनट बाद दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं। काव्या अपनी नजरें नीचे कार लंबी लंबी सांसें लेने लगती है। विवान काव्या के फोरहेड पर किस कर फ्रेश हो जाओ फिर नीचे चलते हैं डिनर के लिए। काव्या विवान की बात सुन बाथरूम में फ्रेश होने चली जाती है। आइलैंड। करण और सिया का कमरा। सिया और करण एक दूसरे की बाहों में बालकनी में बैठे हुए थे और चांद को निहारते थे।
दोनों के ऊपर एक ब्लैकेट थी, क्योंकि रात के वक्त आइलैंड में काफ़ी ठंड थी। सिया की पीठ करण के सीने से लगी हुई थी, वही करण के दोनों हाथ सिया के पेट पर थे। दोनों बालकनी में रखे काउच पर बैठे हुए थे। सिया चांद को देखते हुए हमारी कहानी कैसे शुरू हुई थी, कभी सोचा नहीं था इस कहानी में कभी इतना खूबसूरत मोड़ भी आएगा, जब मैं तुम्हारी बाहों में खुद को सेफ महसूस करूंगी। हमेशा तुमसे नफरत की चाहत रखने वाली आज खुद तुम्हारी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। करण सिया के पेट को सहलाते हुए सोचा तो मैंने भई नहीं था कि जिस लड़की से मैं इतनी नफरत करता था उसकी बर्बादी देखना चाहता था, आज उसके साथ आबाद होना चाहता हूँ। सिया मुस्कुराते हुए बस अब सब ऐसे ही चलते रहे, हमारी खुशियों को किसी की नज़र ना लगे। सिया की बात सुन करण उसे अपने तरफ घूमते हुए जब तक मैं हूँ तब तक हमारी खुशियों को किसी की नज़र नहीं लग सकती। करण की बात सुन सिया उसके गले में बाहें डाल मुझे तुम पर खुद से ज़्यादा विश्वास है। करण काउच पर लेटकर सिया को अपने ऊपर करते हुए I wanna eat you now. Siya Karan के लिप को पैक कर do it किस में मना किया है। करण तुरंत सिया के होंठों पर अपने होंठ रख देता है और उसे किस करने लगता है। सिया भी करण का पूरा साथ देने लगती है। दोनों एक दूसरे को हंग्रली किस कर रहे थे। करण सिया की टॉप खींचकर उसकी बॉडी से अलग कर देता है, जिसे सिया की आंखें हैरानी से फैल जाती है। सिया करण के सीने पर खुद को समेटते हुए क्या कर रहे हो करण, हम बालकनी में हैं, किसी ने देख लिया तो। करण बालकनी में जल रहे लैंप को बैंड कर ये मेरा प्राइवेट आइलैंड है, ये हमें कोई नहीं देख सकता, और अब लाइट ऑफ होने के बाद तो नामुमकिन है। सिया देखती है लाइट्स ऑफ होने की वजह से वहां पूरी तरह से अंधेरा हो गया था, जिसे वो थोड़ा रिलैक्स होती है। पर अगले ही पाल करण सिया को पलट अपने नीचे कर लेता है और बिना एक पल गवाए सिया के नेक पर अपने होंठ रख देता है। सिया के हाथ करण के पीठ पर चल रहे थे। कुछ देर बाद दोनों की बॉडी पर एक भी कपड़ा नहीं था। सिया का फेस ब्लैकेट से बाहर था। वो अपने निचले होंठ को दबा रही थी और अपने एक हाथ से करण के सर को दबा रही थी। कुछ देर बाद करण ब्लैकेट से बाहर आता है। उसके बाल पूरी तरह से बिखरे हुए थे और उसके लिप्स रेड हो गए थे। सिया अपनी नशीली आंखों से करण को देखते हुए underscore I wanna taste myself. Karan बिना पल गवाए सिया के होठों पर अपने होंठ रख देता है।
और उसे किस करने लगता है। एक लंबी किस के बाद करण सिया को छोड़ता है। सिया सेटिस्फैक्शन वाली स्माइल के साथ my taste is really very satisfying. कुछ देर बाद सिया की सिसकियां बालकनी में गूंजने लगती है। अंधेरे में उसकी सिसकियां अलग ही सुकून दे रही थी। चांद की हल्की हल्की रोशनी में दोनों के बदन सफ़ेद ब्लैकेट से ढके हुए थे। दोनों का फेस दिख रहा था और सिया की सिसकियां सुनाई दे रही थी। बालकनी रोमांस, मुंबई, विवान का विला। काव्या और विवान डिनर कर कमरे में वापस आते हैं। काव्या विवान को देखते हुए, विवान अब तुम जा सकते हो, मैं अकेले राह लूंगी। विवान बेड पर बैठते हुए मैं कहा जाओ। काव्या विवान को देखते हुए अपने कमरे में। विवान काव्या से, ये मेरा ही कमरा है काव्या, और मैं यही रहने वाला हूँ। काव्या हैरानी से विवान के बेड की तरफ जाते हुए अंडरस्कोर what, तो फिर तुम मुझे इस कमरे में क्यों लाए हो? मुझे मेरा कमरा दिखा दो। विवान काव्या का हाथ पकड़ उसे अपने ऊपर खींचते हुए, ये हमारा कमरा है काव्या, हम दोनों को यही रहना है एक साथ। काव्या हैरानी से, नहीं, हम दोनों एक ही कमरे में एक साथ कैसे रह सकते हैं, वो भी बिना शादी के। विवान झट से जैसे एक घर में रह रहे हैं वैसे, और वैसे भी लिविंग रिलेशन में रहने का मतलब ही यही होता है। अगर हम दोनों अलग कमरे में रहेंगे उसके बाद पूरा दिन ऑफिस में फिर एक दूसरे के लिए वक्त कैसे निकलेंगे। काव्या विवान के कंधे पर अपना हाथ रख पर हम एक कमरे में कैसे, मेरा मतलब। विवान काव्या को झटके से पलट उसके ऊपर आते हुए, मतकाब व्हाटलब सब बाद में समझ लेना, मुझे बहुत नींद आ रही है, मुझे सोने दो। इतना कहकर विवान काव्या के सीने पर अपना सर रख अपनी आंखें बंद कर लेता है। काव्या विवान को देखते हुए, हम एक ही बेड पर सोने वाले हैं। विवान अपना सर उठाकर काव्या के आंखों में देखते हुए, काव्या मैं तुमसे वादा करता हूँ, जब तक तुम नहीं चाहोगी तब तक मैं उस तरीके से तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, तुम्हें नहीं टच करूँगा। मैं वादा करता हूँ, मैं तो बस तुम्हारे साथ वक्त बिताना चाहता हूँ, तुम्हें हर पल देखना चाहता हूँ, तुम्हारा एहसास खुद में समेटना चाहता हूँ। काव्या बड़े ध्यान से विवान की बातें सुन रही थी। वो दोनों एक दूसरे की आंखों में देख रहे थे। विवान काव्या की आंखों में देखते हुए, क्या मैं तुम्हारे साथ इसी बेड पर और इस कमरे में रह सकता हूँ? विवान की बात पर काव्या छोटी सी स्माइल कर बस अपनी पलकें झपका देती है। काव्या की हाँ सुन विवान के फेस पर बड़ी सी स्माइल आ जाती है।
वो काव्या के फॉरहेड पर किसकर उसके बगल में लेट काव्या को अपनी बाहों में भर लेता है। काव्या भी अपना सर विवान के सीने पर रख देती है। काव्या अपने मन में, मैंने बहुत वक्त ले लिया विवान तुम्हारी फीलिंग समझने के लिए। मैंने कभी नहीं सोचा था कोई मेरी ज़िंदगी में ऐसा आएगा जो मुझे इस कदर चाहेगा, जो मेरी बॉडी से नहीं मुझसे प्यार करेगा। अगर आज तुम चाहते तो थोड़ी सी जोर ज़बरदस्ती या तो मुझे इमोशनली ब्लैकमेल कर मेरे करीब आ सकते थे और मैं तुम्हें रोकती भी नहीं, पर तुमने ऐसा नहीं किया। अब मुझे यकीन हो रहा है मेरी मोहब्बत पाक है। कुछ देर बाद काव्या भी अपनी आंखें बंद कर लेती है। नेक्स्ट मॉर्निंग आइलैंड। सिया और करण अभी भी बालकनी में थे। दोनों के ऊपर सिर्फ एक वाइट ब्लैकेट थी। सुबह के कुछ पाँच के बजे हुए थे, जिस वजह से आसमान में थोड़ा थोड़ा अंधेरा था, पर काफ़ी हद तक उजाला हो चुका था। सिया करण के कंधे पर हाथ रख, Karan please stop it now, तुम सुबह सुबह फिर से चालू हो गए, अब उजाला भी हो रहा है। करण सिया की नेक पर बाइट करते हुए अंडरस्कोर हु केयर्स वाइफी, ये हमारा वक्त है, यहाँ हमें कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकता। सिया गहरी गहरी सांसें लेते हुए, प्लीज़ करण छोड़ो मुझे, मुझे यहाँ ये सब करना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। तुम्हें जो करना है तुम कमरे में चल कर करो, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगी, पर प्लीज़ यहाँ नहीं। सिया की बात सुन करण रुक जाता है और सिया का फेस देखता है। करण सिया से अलग हो जाता है, जिसे सिया की आह निकल जाती है। करण काउच पर से उठ जाता है। करण को ऐसे उठता देख सिया अपनी नजरें फेर लेती है, जिसे देख करण के फेस पर ईविल स्माइल आ जाती है। करण सिया को अपनी बाहों में उठाते हुए, ओ कॉमन सिया, तुमने ना जाने कितनी बार मुझे ऐसे देखा है, अब इसमें शर्माने वाली क्या बात है। हस्बैंड हूँ मैं तुम्हारा, तुम मुझे देख सकती और इनफैक्ट छू सकती हो। करण की बात सुन सिया के गौल लाल हो जाते हैं और वो दूसरी तरफ देखने लगती है। कमर में जाकर कर करण सिया को बेड पर लिटा देता है और बाथरूम की तरफ बढ़ने लगता है। सिया अचानक से तुम जा रहे हो और नहीं करना तुम्हें। करण पलट कर अंडस को क्या करना है मुझे वाइफ। सिया को समझ आता है उसने अभी क्या कहा है। सिया अपनी नजरें इधर उधर करते हुए को कुछ नहीं मैं तो। तभी करण सिया के फेस के एकदम करीब का कर कहता है, डोंट वरीइंग वाइफी, हम करेंगे पर अभी नहीं, शाम को। अभी तुम मुझे और नहीं झेल पाओगी। बड़ी मुश्किल से खुद को कंट्रोल किया है, वरना अभी तुम मेरे नीचे सिसक रही होती। इतना कहकर करण सिया के लिप्स पैक कर बाथरूम में चला जाता है।
करण के जाते ही सिया के फेस पर स्माइल आ जाती है। कुछ देर बाद करण टॉवल लपेट कर कमरे में आता है। उसके आने के बाद सिया खुद को ब्लैंकेट से कवर कर बाथरूम में चली जाती है। मुंबई, विवान का विला। काव्या और विवान ब्रेकफास्ट कर विला से निकल जाते हैं। विवान काव्या को उसके ऑफिस जहां काव्या कम करती थी वहां छोड़कर अपने ऑफिस चला जाता है। काव्या विवान की कार से उतर कर सीधे उस बिल्डिंग के अंदर चली जाती है। वही उसी बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर एक शख्स अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर काव्या की लाइव फुटेज देख रहा था। वो शख्स अपनी काली आंखों से लैपटॉप की स्क्रीन देखते हुए वेलकम ब्यूटी कहते हुए उसके फेस पर ईविल स्माइल थी। जिया का घर। जिया हॉल में बैठे मूवियाँ देखते देखते चिप्स खा रही थी। तभी डोर बेल बजता है। जिया जाकर दूर खोलती है और अपने सामने खड़े इंसान को देख उसकी आंखें हैरानी से फैल जाती है। जिया हैरानी से, जय तुम तुम यहाँ? जय जिया को देखते हुए, क्यों किसी और का इंतजार कर रही थी? जय की ये बात सुन जिया उसे घूर के देखने लगती है। जिया गेट बंद करते हुए, भाई भाभी आउट ऑफ स्टेशन है तो तुम यहाँ से जा सकते हो। जय गेट पर हाथ रख, पता है इसीलिए तो यहाँ आया हूँ। जया हैरानी से, मतलब? जय गेट खोल जया के बगल से अंदर जाते हुए, सारे मतकबा दरवाजे पर ही पूछ लोगी। जया गेट बंद कर जय के पीछे जाते हुए, अब बताओ यहाँ क्यों आए हो? जय सोफे पर बैठते हुए, पहले कुछ चाय पानी दोगी अपने घर में आए मेहमान को। जया जय को घूरते हुए, आज घर में सारे मैड्स की छुट्टी है और मुझे कुछ बनाने नहीं आता, तो तुम बाहर जाकर कुछ खा सकते हो। जय जिया को देखते हुए, ओक मतलब इस बड़े से घर में इस वक्त सिर्फ मैं और तुम है और कोई नहीं। जय की बात सुन जिया उसे अजीब तरीके से घूरने लगती है। जय जिया की तरफ अपने कदम बढ़ाते हुए, हम तुम एक विला में बैंड हो और और जिया अपने कदम पीछे लेते हुए और जय झटके से जिया का हाथ पकड़ उसे अपने करीब खींचते हुए और चलो ये मैं तुम्हें प्रैक्टिकल करके बताता हूँ। इतना कहकर जय जिया को अपनी बाहों में उठा लेता है और अपने कदम जिया के कमरे की तरफ बढ़ा देता है।